नमस्कार, KCN TV चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं एम जेड खान। आइए डालते हैं आज की ताजा खबर पर एक नजर। कोयलांचल में यूं तो कोयला तस्करी व चोरी सरकार व पुलिस के बड़े अधिकारी के कड़े निर्देश के बावजूद निरंतर निर्बाध गति से जारी रहते हैं। साथ ही साथ पीडीएस यानी गरीबों के अनाज की कालाबाजारी, स्क्रैप के नाम पर बड़ी बड़ी कंपनियों के लोहे काटने और तस्करी का धंधा, तांबा, पीतल, अवैध शराब सिंडिकेट, सीमेंट नामी कंपनियों के बोरों में भरकर बिक्री का और निर्माण का, अवैध ढंग से बालू की तस्करी का आदि का धंधा भी अवैध ढंग से बेरोक टोक चल रहा है। यह सर्वविदित है। कभी कभार दिखाने के लिए पुलिस द्वारा छापामारी कर खाना पूर्ति अवश्य की जाती है। ठीक इसी तरह का एक मामला प्रकाश में आया है झरिया थाना क्षेत्र में, गाय चोरी और फिर तस्करी का। आज हम इसी रिपोर्ट को लेकर आपके समक्ष हैं हाजिर। कभी कभार छापामारी तो होती है, पर गाड़ी मालिक या मजदूर ही पकड़े जाते हैं और जेल भेजे जाते हैं। यहाँ सवाल उठता है कि गाय की चोरी और तस्करी वर्षों से करवाने वाले रात के अंधेरे में आखिर हैं कौन? आज तक पुलिस के हत्थे क्यों नहीं चढ़े? पर्दे के पीछे सारे कामों को क्यों अंजाम देते रहते हैं? क्या उन्हें पुलिस प्रशासन और राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है? जबकि पुलिस चाहे तो क्या कोई भी तस्कर नहीं पकड़े जा सकते हैं? यह एक बड़ा सवाल है। झरिया सिंदरी रोड के किनारे रेलवे की जमीन पर फूस बंगला नामक स्थल में बसा एक ऐसा तबका जिसे कंगाली उर्फ भाट के नाम से जाना जाता है। इनका मुख्य धंधा या व्यवसाय कहें जानवरों का है। कोई खरीद बिक्री करता है तो कोई चोरी करता है और कोई तस्करी में संलिप्त है। आपको बताते चलें कि गायों की चोरी और तस्करी को ही अपना व्यवसाय बना बैठे हैं कंगाली और भाट मोहल्ले के लोग। आपको आगे बताते चलें कि कंगाली मोहल्ला उर्फ भाट पट्टी और अब नया नाम गुलजार मोहल्ला, क्योंकि लड़ाई झगड़ा और गाली गलौज से मोहल्ला रहता है गुलजार। यह दो थाना क्षेत्र में पड़ता है, जोरा पोखर और झरिया थाना क्षेत्र का बॉर्डर इलाका है। कभी यहाँ तालाब हुआ करता था जिसमें धार्मिक अनुष्ठान खासकर छठ पर्व धूमधाम से संपन्न होता था। लोग अर्घ्य देते थे, परंतु अब उस पर घर बन गए हैं, यानी कब्जा ही कब्जा। बहरहाल आइए गायों की चोरी और तस्करी की बात करते हैं। इसी स्थल से रात के अंधेरे में लोदना मोड़ होते हुए दो रूट में पिकअप वैन में लाद कर गायों को ले जाया जाता है। एक तो झरिया धनबाद और दूसरा जोरा पोखर बिरसा पुल होते हुए बंगाल के रास्ते जानवर जाते हैं। स्थानीय झरिया और धनबाद के क्षेत्रों में गायों को भी ले जाया जाता है। ताज़ा मामला आपको बताते चलें, झरिया पुलिस ने गुप्त सूचना पर बनियाहिर के समीप मंगलवार की अहले सुबह एक पिकअप वैन जिसका नंबर है J H ten B C eight double nine eight को पकड़ा। कुछ जानवर लदे थे और कुछ जानवरों को लोग पैदल लेकर झरिया की ओर जा रहे थे, यानी कुल पंद्रह जानवर और छः लोग पुलिस के हत्थे चढ़े। परंतु इसका असली खलनायक पुलिस के शिकंजे से अब तक है बाहर। पकड़े गए लोगों के नाम हैं जुनैद खान, जो पिकअप वैन का ड्राइवर है, और रमजान कंगाली, सिकंदर उर्फ कुद्दूस कंगाली, झिनका कंगाली, गुड्डू कंगाली तथा नसरुद्दीन कंगाली। एक पैरवीकार हैदर कंगाली को तत्काल पुलिस ने हिरासत में लिया, परंतु फिर उसे छोड़ दिया। यहाँ सवाल उठता है कि जो लोग पकड़े गए उनको कड़ाई से पूछताछ होती तो तस्करों के नाम सामने आ सकते थे, परंतु ऐसा नहीं हुआ और होता भी नहीं है। सिंदरी परिक्षेत्र के एसडीपीओ ने प्रेस ब्रीफिंग की, परंतु सिर्फ पांच गिरफ्तारी की बात कही, वह भी बिना नाम बताए या पकड़े गए लोगों को बिना सामने लाए। आखिर क्यों क्यों बचाया जाता है पुलिस प्रशासन द्वारा तस्करों को? यह अनुसंधान का विषय है। जी हाँ, आपको आगे बताते चलें कि वर्षों से जारी गौ तस्करी के धंधे को लेकर फूस बंगला, भाटपट्टी, कंगाली पट्टी काफ़ी बदनाम रहा है, काफ़ी चर्चा में रहा है, काफ़ी सुर्खियों में रहा है। पूरा जिला जानता है, पूरा प्रशासन जानता है, परंतु आज तक तस्कर सामने नहीं आए हैं, न पकड़े जाते हैं और न ही जेल की सलाखों में जाते हैं। बाहर से बाहर रहते हैं और बेचारे पकड़े जाते हैं। वह मजदूर तबका है जो अपने पेट के लिए, अपनी रोजी रोटी के लिए कुछ भी करने को रहता है मजबूर। आप देख रहे हैं KCN TV चैनल पर एक्सक्लूसिव रिपोर्ट हमारे रिपोर्टर झरिया थाना परिसर से गुड्डू खान की। जी हाँ, आपको मैं बताता चलूँ, यह वही पिकअप वैन है जिसमें गायों की तस्करी की जाती थी और भाट पट्टी, कंगाली पट्टी, फूस बंगला के सामने इस तरह का पिकअप वैन, दर्जनों पिकअप वैन आपको खड़ा दिखेगा, मिलेगा। और ये जानवर पीछे से तालाब के पास से रात के अंधेरे में लादे जाते हैं, रात के 12 बजे के बाद लादे जाते हैं और अंधेरे में ही अहले सुबह वह झरिया धनबाद से कूच कर जाते हैं, बंगाल की ओर जाते हैं। यह कोई नई बात नहीं है, वर्षों पुरानी बात है और वर्षों से यह धंधा निरंतर जारी है। जोरापोखर पुलिस और झरिया थाना की पुलिस, यानी दोनों थाना क्षेत्र का यह बॉर्डर इलाका है, दोनों थाना की पुलिस भली भांति इस धंधे से अवगत है। बावजूद आज तक तस्करों का नहीं पकड़ा जाना, तस्करों का नाम सामने नहीं आना, इसके पीछे क्या साजिश है, यह बताने की आवश्यकता नहीं है। आप समझ सकते हैं कि आखिर क्या हो सकता है। जी हाँ, KCN TV चैनल हर वक्त खबर लेकर आपके समक्ष आता है, जो होता है समाज के लिए, जो होता है आम लोगों के लिए, जो होता है सरकार के कानून की दृष्टि में। हम आगे भी इस तरह की खबर को लेकर आते रहेंगे और हमारा प्रयास है कि तस्करों पर अंकुश लगे, तस्कर सामने आए, वह चाहे किसी भी तरह का तस्कर हो। आज कोयलांचल कोयले के लिए ज़रूर जाना जाता है, पर यहाँ पर कोयले की ही तस्करी नहीं होती। आपको बताते चलें कि बोर्रागढ़ ओपी क्षेत्र में इन दिनों मुन्ना यादव नामक कोयला तस्कर सुर्खियों में है। इसी तरह से भागा बाजार में पीडीएस के दुकानदार अवैध गोदाम बनाकर पीडीएस का धंधा, गरीबों के अनाज का काला धंधा भी कर रहे हैं, काला बाजार में बेचकर माला माल हो रहे हैं, बड़े बड़े भवन, बड़े बड़े बिल्डिंग बना रखे हैं। जी हाँ, यह सब कब तक चलता रहेगा? आखिर सरकार और प्रशासन किस लिए है?
क्या अवैध धंधेबाजों को संरक्षण देने के लिए या सिर्फ कभी कभार छापामारी के नाम पर पकड़े जाने के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ति के लिए? हमारा सवाल हमारा सवाल सरकार से, हमारा सवाल पुलिस प्रशासन के बड़े अधिकारियों से है कि इन सब क्षेत्रों पर, इन सब चीज़ों पर नकेल कसने की ज़रूरत है। सिर्फ अखबारों में मीडिया के समक्ष बड़े बड़े बयान देकर वाहवाही लूटने की आवश्यकता नहीं। जी हाँ, तो आप बने रहें XCLUSIVE और ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए KCN TV चैनल पर। हम बने रहेंगे आपके साथ, आप बने रहें हमारे साथ। KCN TV चैनल एक चैनल ही नहीं, एक आंदोलन है। समाज में फैली बुराइयों के आंदोलन है, समाज में फैली बुराइयों की आवाज़ बुलंद करने का यह चैनल चैनल है। KCN TV चैनल हर वह खबर लेकर आपके समक्ष आता है जो सिर्फ खबर ही नहीं, उसके पीछे, पर्दे के पीछे कौन है, पर्दे के पीछे की कहानी क्या है, इसको हम करते हैं उजागर। और हमारा प्रयास है कि समाज में फैली विसंगतियाँ, बुराइयाँ सामने आएं और दूर हों। अगर आपके पास भी किसी भी तरह का XCLUSIVE रिपोर्ट है, XCLUSIVE वीडियो है, तो आप हमें ज़रूर भेजें, हम उसे चैनल पर दिखाएंगे, लगाएंगे और मीडिया जो चौथा स्तंभ है उसको सामने लाएंगे।
आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे नई और ताज़ा खबर लेकर। KCN TV चैनल की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।